नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का तैयारी जीत के चैनल पर। खंड शिक्षा अधिकारी की तैयारी चल रही है चैनल द्वारा। इंडियन स्ट्रगल पर सेट वन डाला जा चुका है, प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मिल जाएगा। इस वीडियो में हम 40 MCQs देखेंगे, साथ ही साथ जो क्वेश्चन के ऑप्शंस होंगे उससे भी कौन से नए प्रश्न बनने की संभावना है उसको भी हम कवर करेंगे। इस तरीके से कई क्वेश्चंस हमारे जो है ग्रिप में आ जाएंगे ताकि प्रश्न कहीं से भी पूछे आपका अभ्यास हो सके और आप पेपर में सही से उसका आंसर दे सकें। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। पहला प्रश्न जो है अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भारत के आंदोलन के संदर्भ में जनमानस में जिस नाम से प्रसिद्ध थे उसके ऊपर ये क्वेश्चन है। Jayaprakash Narayan, C F Andrews, Dada Bhai Naoroji, Lala Lajpat Rai, ठीक है, और इनको सुमेल करना है इनकी उपाधियों से। तो जयप्रकाश नारायण जो सुमेल होंगे लोकनायक, सी एफ एंड्रूज दीनबंधु, दादा भाई नौरोजी भारत के वयोवृद्ध नेता, लाला लाजपत राय पंजाब केसरी। ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा, चितरंजन दास जी को देश बंधु के नाम से पुकारा जाता था। गांधी जी को महात्मा की उपाधि गुरु रविंद्रनाथ टैगोर ने दी, दिया था और राष्ट्रपिता उनको महात्मा गांधी को सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। ठीक है, लोकहितवादी ये किसे कहा जाता है? गोपाल हरि देशमुख को। ठीक है, तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको ध्यान रखना है। चलिए, तो ये क्वेश्चन हो गया पंजाब केसरी लाला लाजपत राय। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन क्रांति के संदर्भ में किसने कहाँ से अपना नेतृत्व प्रदान किया, इस पर प्रश्न पूछ लेता है। बख्त कहाँ हो गया, मौलवी अहमदुल्ला, कुंवर सिंह, नाना साहब, तात्या टोपे, रानी लक्ष्मीबाई, बेगम हजरत महल, ठीक है, मनीराम दीवान। तो बख्त खान ने दिल्ली से, मौलवी अहमदुल्ला जो कि तमिलनाडु के थे, बाद में फैज़ाबाद आए और फैज़ाबाद से अपना नेतृत्व प्रदान किया। ऑप्शन में फैज़ाबाद हो या अवध, दोनों ही सही मान्य होगा। कुंवर सिंह आरा, पटना, जगदीशपुर, तीनों से सुमेल होगा। नाना साहब कानपुर, तात्या टोपे भी कानपुर, रानी लक्ष्मीबाई झांसी और बेगम हजरत महल लखनऊ। ठीक है, लखनऊ। मनीराम दीवान भी UPPCS में पूछा गया है, इन्होंने कहाँ से नेतृत्व प्रदान किया? असम से। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। किस राष्ट्रीय नेता ने अंडमान सेलुलर जेलों की दीवारों पर भारत का इतिहास लिखा था? ये क्वेश्चन है, सही जवाब हो जाएगा वीर सावरकर, विनायक दामोदर सावरकर। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि नासिक षड्यंत्र से कौन सा क्रांतिकारी संबंधित है, तो ऑप्शन में कई होंगे, वहां पर भी क्या जवाब होगा? वीर सावरकर। अभिनव भारत की स्थापना किसने की थी? तो 1904 में एक क्रांतिकारी संगठन की स्थापना की थी अभिनव भारत, वीर सावरकर ने ही की थी। ठीक है, ज्योतिबा फूले पे भी प्रश्न पूछा जाता है। ये एक समाज सुधारक थे और इन्होंने 1873 में सत्य शोधक समाज की स्थापना की थी। किस समाज की? सत्य शोधक समाज की स्थापना की थी 1873 में। इसके अलावा अंबेडकर पे कई प्रश्न पूछे जाते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट शख्सियत हैं, ठीक है, कि एकमात्र व्यक्ति जिसने तीनों गोलमेज सम्मेलन में पार्टिसिपेट किया तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। अनुच्छेद 32 को संविधान की आत्मा माना है अंबेडकर जी ने, ठीक है। इसके अलावा पूना समझौता किससे संबंधित है? तो महात्मा गांधी और अंबेडकर के बीच हुआ था पूना समझौता, दलित वर्ग से संबंधित है, ठीक है, उनको आरक्षण देने के संदर्भ में। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए हैं। इनके अलावा इनके द्वारा रचित किताबें और इनके द्वारा स्थापित संस्थाएं, उन पर भी प्रश्न पूछ लेता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। किसके शासनकाल में भारत में विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई? सही जवाब क्या होगा? सही जवाब है Lord Canning. Lord Canning. Question ऐसे भी पूछा गया है कि किसके शासनकाल में बंबई, मद्रास और कलकत्ता में तीन विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई? तो ये की गई थी अठारह सौ सत्तावन के दशक के संदर्भ में ही, ठीक है। और लॉर्ड कैनिंग उस समय जो है भारत के गवर्नर जनरल थे। इनके ही शासनकाल में कलकत्ता, बंबई और मद्रास में तीन विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई। एकमात्र गवर्नर जनरल जिन पर महाभियोग चलाया गया इंग्लैंड में, वॉरेन हेस्टिंग्स। सती प्रथा का अंत किसके शासनकाल में किया गया? लॉर्ड विलियम बेंटिक के। और इसमें मुख्य भूमिका किसकी रही? राजा राममोहन रॉय की। राजा राममोहन रॉय को राजा की उपाधि किसने दी? अकबर द्वितीय ने। क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि उनकी समाधि कहाँ है? तो ब्रिस्टल में, भारत में नहीं है, ब्रिस्टल में है, ठीक है। भारतीय पुनर्जागरण का पिता किसे कहा जाता है? राजा राममोहन रॉय को। मीरातुल अखबार उन्हीं के द्वारा जो है संपादित किया जाता था। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो पूछ लेता है। चलिए, निम्न में से कौन चटगांव शस्त्रागार लूट में शामिल नहीं था? सही जवाब है कल्पना दत्त भी थे, सूर्य सेन भी, प्रीति लता वाडेकर भी, दिनेश गुप्ता जो है वो शामिल नहीं थे। Dinesh Gupta is the right answer, ठीक है। अब एक क्वेश्चन पूछा गया है पूर्व परीक्षा में कि चटगांव शस्त्रागार लूट किस आंदोलन के समकालीन घटना थी? तो ये थी 1930 सविनय अवज्ञा आंदोलन। महात्मा गांधी के सविनय अवज्ञा आंदोलन के समकालीन थी चटगांव शस्त्रागार लूट, ठीक है। चटगांव कहाँ है? आज के बांग्लादेश में, ठीक है, ढाका के समीप।
और इसके मेन लीडर कौन थे? सूर्य सेन, जिनको फांसी दे दी गई थी, ठीक है। ये अध्यापक थे, इनको मास्टर दा भी कहा जाता था। चलिए इस तरीके से क्वेश्चंस को तैयार करें। और इसके अलावा कल्पना दत्त को जो है आजीवन कारावास दिया गया। ये भी जो है इनकी सेना में जो महिलाएं थीं उनकी जो है प्रमुख नेता थी कल्पना दत्त। निम्न में से किस घटना के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी बंगाल सूबे में निर्णायक भूमिका निभाने लगी? तो सही जवाब हो जाएगा, ये क्वेश्चन मैंने कराया हुआ है, ऑप्शन ए बक्सर का युद्ध सत्रह ठीक है। प्लासी का युद्ध भी ध्यान रखना है, तेईस जून सत्रह सत्तावन, लेकिन बक्सर का युद्ध ज़्यादा निर्णायक रहा। इसी के बाद जो है शाह आलम द्वितीय के साथ जो है एक संधि होती है जिसको कि इलाहाबाद संधि के नाम से जाना जाता है, सत्रह सौ पैंसठ, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से किस संधि के माध्यम से पेशवा का स्वतंत्र अस्तित्व समाप्त कर दिया गया? ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है UPPCS में। सही जवाब होगा बसीन की संधि। 1802 में वेलेजली के साथ सहायक संधि स्वीकार की गई और इस बसीन की संधि के बाद पेशवा का स्वतंत्र अस्तित्व समाप्त हो गया। इस तरह के प्रश्नों के लिए आपको तैयार रहना है, ठीक है। बसीन की संधि। इसके अलावा मैंने नोट्स में पुरंदर की संधि, सलबाई की संधि भी बताई है, तो इसका भी वर्षकाल आपको पता होना चाहिए। मुस्लिम लीग ने पृथक मुस्लिम राष्ट्र की मांग को कब स्वीकार किया? 1906 में खिलाफत आंदोलन के दौरान सविनय अवज्ञा आंदोलन के विरोध करते हुए 1940 के लाहौर अधिवेशन में। सही जवाब क्या होगा? सही जवाब है ऑप्शन डी, 1940 के लाहौर अधिवेशन में, ठीक है। इसके अलावा एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि पाकिस्तान शब्द का निर्माणकर्ता कौन है? तो कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय का एक छात्र चौधरी रहमत अली ने जो है पाकिस्तान शब्द दिया था। निम्न में से कौन सा युद्ध अंग्रेजों की फ्रांसीसी पर श्रेष्ठता सिद्ध करता है? निम्न में से तो 1760 में हुआ था वांडीवाश का युद्ध। भारत पर निर्णायक भूमिका किसकी रहेगी, ब्रिटेन की या फ्रांस की? यह तय किसने कर दिया था? वांडीवाश के युद्ध ने, ठीक है। इसके अलावा आपको यह भी ध्यान रखना है कि अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था? सर आयर कूट ने, और फ्रांसीसी सेना का काउंट ले ने, ठीक है। चलिए किसने भारत में प्रथम अंग्रेजी समाचार पत्र का संपादन प्रारंभ किया था? जे ए हिकी, ठीक है, जे ए हिकी ने। और कब किया था? 1780 में। इसके अलावा बंकीधम को आधुनिक प्रेस का जन्मदाता कहा जाता है, ठीक है। भारत में राष्ट्रीय प्रेस की स्थापना का श्रेय किसको दिया जाता है? राजा राममोहन रॉय को। और इन्होंने संवाद कौमुदी और मीरातुल उल अखबार 1822 में प्रारंभ किया था। तो राजा राममोहन रॉय से मैंने स्टार्टिंग में जो फैक्ट बताया था उसमें दो फैक्ट ये भी जोड़ लीजिएगा, संवाद कौमुदी और मीरातुल अखबार का संपादन किसने किया? राजा राममोहन रॉय ने। काफी टैलेंटेड व्यक्ति थे। अहमदाबाद सत्याग्रह किसके विरोध में चलाया गया था? तो अहमदाबाद सत्याग्रह जो है 1918 में भारतीय मिल मालिक और गैर सरकारी कर्मचारियों के द्वारा जो है चलाया गया था, उनके द्वारा, मजदूरों द्वारा। मजदूरों के लिए प्लेग बोनस से संबंधित है आपका अहमदाबाद सत्याग्रह, ठीक है। चलिए प्लेग बोनस, इस पर भी प्रश्न पूछ लेता है। किस अधिनियम के माध्यम से भारतीयों को विधायिका में अधिक प्रतिनिधित्व दिया गया? यह अधिनियम पृथक निर्वाचन प्रणाली के संदर्भ में भी कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो सही जवाब क्या है आपका? ऑप्शन ए, भारत परिषद अधिनियम, मार्ले मिंटो अधिनियम भी जिसको जाना जाता है। और इसका दूसरा नाम क्या है? पृथक निर्वाचन प्रणाली किस अधिनियम के द्वारा लागू की गई? तो भारत परिषद अधिनियम 1909, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा, ऑप्शन ए। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे सुमेल करना है। लॉर्ड क्लाइव, लॉर्ड क्लाइव किससे संबंधित है? बंगाल में द्वैत शासन लागू करने से। लॉर्ड वेलेजली सहायक संधि से, लॉर्ड डलहौजी हड़प नीति से, राज्य हड़प नीति से, और लॉर्ड कर्जन विश्वविद्यालय अधिनियम से। इसके अलावा बंगाल विभाजन भी हो तो भी लॉर्ड कर्जन ही होगा, विश्वविद्यालय अधिनियम जो है तो भी लॉर्ड कर्जन। सबसे लंबा शासनकाल किसका था? लॉर्ड कर्जन का ही, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो इस तरह से भी पूछा जा सकता है। आगे है सलबाई की संधि है, अमृतसर की संधि है, बसीन की संधि है, इनको सुमेल करना है। तो इनका वर्षकाल मैंने आपको बताया हुआ है, फिर से मैं बताऊंगा। सलबाई की संधि सत्रह सौ बयासी, अंग्रेजों और सिंधिया के बीच में हुई थी। श्रीरंगपट्टनम की संधि टीपू और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में सत्रह सौ बानवे। बसीन की संधि बाजीराव द्वितीय और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में 1802, अमृतसर की संधि 1809। इस हिसाब से सही जवाब है सबसे पहले चार सलवाई की संधि, फिर श्रीरंगपट्टनम की संधि, फिर आएगा बसीन की संधि और फिर आएगा अमृतसर की संधि। ठीक है, वर्षकाल इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। फिर से सुन लीजिए, सलवाई की संधि सत्रह सौ बयासी, श्रीरंगपट्टनम की संधि सत्रह सौ बानवे, बसीन की संधि 1802, अमृतसर की संधि 1809। भारत सरकार अधिनियम 1919 जाना जाता है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम, जबकि 1909 मार्ले मिंटो अधिनियम। ठीक है, तो ये क्वेश्चन बहुत फेमस है, 1909 वाला भी और 1919 वाला भी। इस अधिनियम में पहली बार उत्तरदायी शासन को स्पष्ट प्रयोग किया गया था। तो क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है, उत्तरदायी शासन की व्यवस्था किस अधिनियम में दिखाई पड़ती है? भारत सरकार अधिनियम 1919। ठीक है, प्रांतों में द्वैत शासन लागू करने वाला अधिनियम कौन सा था? 1919, जिसको समाप्त कब किया गया? 1935 में। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए, किसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पिता कहा जाता है? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस लॉर्ड डफरिन के समय जो है इसकी स्थापना हुई अठारह में, और पिता किसे कहा जाता है? एओ ह्यूम को। ठीक है, और इन्होंने कांग्रेस की स्थापना किया। पहले अध्यक्ष कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी। पहले मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी। ठीक है, तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं, ध्यान रखिएगा। आगे है, किसने वर्ष 1916 में मद्रास में होम रूल की स्थापना की? लोकमान्य तिलक ने। लोकमान्य तिलक ने जो है होम रूल लीग की स्थापना की। इसके अलावा एक और होम रूल था देश में जिसकी स्थापना एनी बेसेंट ने की थी, लेकिन सबसे ज़्यादा पॉपुलर हुआ लोकमान्य तिलक का। इन्होंने ही जो है गणेश उत्सव जो है भारत में मनाया था, एकता का जो प्रतीक बना आगे चल करके। और इसका मुख्यालय कहाँ था होम रूल का? मद्रास के अड्यार में। ठीक है, एनी बेसेंट द्वारा जो स्थापना की गई थी। इसके अलावा आपको यह भी ध्यान रखना है कि होम रूल आंदोलन का जो है व्यापक प्रचार किसमें किया गया था? कॉमनवील और न्यू इंडिया, जो कि एनी बेसेंट का समाचार पत्र था। तो इस पर भी प्रश्न पूछ लेता है, कॉमनवील और न्यू इंडिया जो है किससे संबंधित है? एनी बेसेंट से।
गांधी जी ने सविनय अवज्ञा व कर अदा न करने की प्रेरणा किससे ली? सही जवाब क्या होगा? थोरो। दांडी मार्च यात्रा की समाप्ति के तुरंत बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ हो गया था 1930 में। इसके अलावा टॉलस्टॉय गांधी जी के आध्यात्मिक गुरु थे, गोपाल कृष्ण गोखले राजनीतिक गुरु थे, ठीक है। अब यहाँ पे एक तरफ समाज है और दूसरी तरफ उनकी स्थापना कहाँ कहाँ हुई। तो ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राममोहन रॉय द्वारा की गई थी 1828 में, कहाँ पर? बंगाल में। वेद समाज की स्थापना के श्रीधरलू नायडू द्वारा कहाँ की गई थी? मद्रास में। आर्य समाज की स्थापना कहाँ की गई थी? बंबई में, दयानंद सरस्वती द्वारा। प्रार्थना समाज की स्थापना केशव चंद्र सेन के जो है प्रेरणा में आत्माराम पांडुरंग ने की थी बंबई में। फिर से सुन लीजिए, ब्रह्म समाज राजा राममोहन रॉय बंगाल, वेद समाज के श्रीधरलू नायडू मद्रास, आर्य समाज दयानंद सरस्वती बंबई, प्रार्थना समाज आत्माराम पांडुरंग बंबई। आज़ाद हिंद फौज मुकदमे से निम्न में से कौन संबंधित था? तो आज़ाद हिंद फौज का गठन से संबंधित श्रेय किसको दिया जाता है? कैप्टन मोहन सिंह को, ठीक है। और द्वितीय विश्व युद्ध से संबंधित है आपकी आज़ाद हिंद फौज, उस समय गठित की गई थी। इसके अलावा इस सेना के जो सिपाही थे सरदार गुरुबख्श सिंह, प्रेम सहगल, शाह नवाब पर मुकदमा कहाँ चलाया गया था? लाल किला में। और इनके बचाव में जो पक्ष थे उसमें कौन-कौन शामिल थे? तेज बहादुर सप्रू, काटजू, जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। तो इनमें से ऑप्शन में उनका जो है सबसे प्रमुख वकील कौन था? भूला भाई देसाई। तो यहाँ पे सही जवाब क्या हो जाएगा? Option A. वकीलों के जो मुख्य वकील होते हैं, जो सबसे अपर हेड होते हैं, उनमें भूला भाई देसाई थे, ठीक है। और इनके निचले क्रम में कौन-कौन थे? सप्रू, जवाहरलाल नेहरू, काटजू। चलिए आगे देखते हैं। किस वर्ष बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने आनंद मठ लिखा था? आनंद मठ अठारह में जो है लिखा था और इसमें किस विद्रोह का विवरण है? सन्यासी विद्रोह। क्रांतिकारियों की गीता किसे कहा जाता है? तो आनंद मठ को ही कहा जाता है, ठीक है। भारत का राष्ट्रगीत वंदे मातरम आनंद मठ से लिया गया है, तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। अठारह और आनंद मठ में किस विद्रोह का वर्णन है? सन्यासी विद्रोह का वर्णन है, ठीक है। भगवत गीता क्रांतिकारियों की कौन है? तो वो आनंद मठ ही है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है आनंद मठ पुस्तक। अठारह की क्रांति के संदर्भ में आनंद मठ पर प्रश्न कई बार पूछे गए हैं, ठीक है, इंडियन स्ट्रगल के संदर्भ में, तो ध्यान रखिएगा।
निम्न में से किसको भारत में अंग्रेजी शिक्षा को प्रारंभ करने का श्रेय जाता है? किसको जाता है? सही जवाब है लॉर्ड मेकाले। ठीक है, ऑप्शन बी। निम्न में से कौन गांधी जी से मिलने अफ्रीका गया था? गोखले जी, जो कि कौन है? राजनीतिक गुरु महात्मा गांधी के। किसने कहा था कि मुंह पर उंगली रख करके कान को सतर्क रख के पूरे देश भर में घूमे, तो वो गोखले जी ही थे। इन्होंने ही पहले कहा था कि प्रत्यक्ष सक्रिय राजनीति में आने से पूर्व पूरे देश का एक बार भ्रमण कर लें, तो गोखले जी थे। ठीक है, ध्यान रखिएगा। किस शिक्षा रिपोर्ट के बाद कलकत्ता विश्वविद्यालय अस्तित्व में आया? सही जवाब है वुड डिस्पैच। अठारह सौ चौवन के चार्ल्स वुड डिस्पैच की अध्यक्षता में गठित समिति ने भारत में भावी शिक्षा के लिए एक योजना तैयार की थी, जो आगे चल के चार्ल्स वुड डिस्पैच के नाम से विख्यात हुई, जिसको कि भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है, तो वुड डिस्पैच को। ठीक है, तो क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। और इसी के आधार पर लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में तीन विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई थी, कलकत्ता, बंबई, मद्रास। तो यहाँ से भी प्रश्न बन सकता है। ठीक है, इसका आधार क्या था? तीन विश्वविद्यालयों की स्थापना की, तो वुड डिस्पैच अठारह सौ चौवन। मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई? तो 30 दिसंबर 1906 में लॉर्ड वायसराय लॉर्ड मिंटो के द्वितीय के शासनकाल में ढाका में स्थापना हुई। किसके द्वारा? नवाब सलीमुल्लाह खां, वकार उल मुल्क। ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखिएगा। 1906 वायसराय थे लॉर्ड मिंटो, और किसके द्वारा? ढाका में नवाब सलीमुल्लाह खां, वकार उल मुल्क। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, किसके द्वारा लिखा गया था? तो ये लिखा गया था राम प्रसाद बिस्मिल। ठीक है, और हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन जिसकी स्थापना कब की गई थी? 1924 में। कहाँ की गई थी? कानपुर। तो उनके संस्थापक सदस्यों में से एक थे राम प्रसाद बिस्मिल थे, चंद्रशेखर आजाद ने उनकी स्थापना की थी। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट पर्सन। क्वेश्चन एक बनता है कि इनकी समाधि कहाँ है राम प्रसाद बिस्मिल की, कमेंट करके बताइएगा।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? पहली महिला अध्यक्ष पूछा है तो श्रीमती एनी बेसेंट। ठीक है, अब अगर पूछ ले पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी तो सरोजनी नायडू। क्वेश्चन क्या पूछता है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहली महिला अध्यक्ष पूछा है तो श्रीमती एनी बेसेंट, पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी तो श्रीमती सरोजनी नायडू हो जाएगा। इसके अलावा अरुणा आसफ अली पे भी प्रश्न पूछा जाता है तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बहुत ज़्यादा सक्रिय थी ये, भूमिगत हो गई थी और रेडियो का संचालन किया था अरुणा आसफ अली ने। ठीक है, भारत में किस वायसराय को स्वशासन के जनक के रूप में जाना जाता है? तो वो है लॉर्ड रिपन, स्थानीय स्वशासन का जनक लॉर्ड रिपन। ठीक है, ध्यान रखना है। इन्होंने प्रेस एक्ट का प्रवर्तन भी किया था, लिटन प्रेस एक्ट को लेके आया था, यानी कि सेंसर बोर्ड इसने स्थापना की थी जिसने कि समाचार पत्रों पर प्रतिबंध लगा दिया था और रिपन ने उस प्रतिबंध को हटाया था। ये भी क्वेश्चन पूछ लेता है। अंडमान निकोबार में जो है घूमते हुए किसका जो है एक क्रांतिकारी ने, अफगान क्रांतिकारी ने जो है मर्डर कर दिया था, तो लॉर्ड मयो थे। ठीक है, और जनगणना कराने का श्रेय भी लॉर्ड मयो को ही दिया जाता है। लॉर्ड कर्जन के ऊपर कई सारे प्रश्न बनते हैं, वो हमने स्टार्टिंग में देख लिए। चलिए, बारदोली सत्याग्रह के बाद वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी थी? महिलाओं ने दी थी। महिलाओं के पुकारने के बाद महात्मा गांधी जी ने इनको पुकारा। ठीक है, चलिए, सती प्रथा को किसके द्वारा प्रतिषेध किया गया? सही जवाब है लॉर्ड विलियम बेंटिक। और भूमिका किसकी रही? तो राजा राममोहन रॉय की। ठीक है, अठारह सौ उनतीस वर्षकाल। और लॉर्ड कॉर्नवालिस की समाधि कहाँ है? ये प्रश्न पूछा गया है यूपी में, गाजीपुर में। ठीक है, स्थायी बंदोबस्त से कौन संबंधित है? Lord Cornwallis. Warren Hastings में महाभियोग चलाया गया, एकमात्र व्यक्ति ब्रिटिश शासन में जिन पर महाभियोग चलाया गया वॉरेन हेस्टिंग, लेकिन फिर बाद में छोड़ दिया गया था, सिद्ध नहीं हुआ था। चलिए, किसने गांधी जी को महात्मा कहा था? तो 1917 के चंपारण आंदोलन के संदर्भ में इनको महात्मा की उपाधि किसने दी थी? रविंद्रनाथ टैगोर ने। जबकि राष्ट्रपिता किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने। तो ये क्वेश्चन पूछ लेता है। ठीक है, स्वराज पार्टी से कौन संबंधित है? मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास जी।
पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव लाहौर अधिवेशन में पारित हुआ उन्नीस सौ उनतीस में और उस समय अध्यक्षता किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू ने। रावी नदी के तट पर झंडा फहराया था। बाल गंगाधर तिलक पे कई प्रश्न पूछा जाता है। प्रेस के संदर्भ में प्रथम व्यक्ति जो जेल गया तो बाल गंगाधर तिलक ही थे, ठीक है। वह व्यक्ति जो असहयोग आंदोलन का जो है अंत नहीं देख पाया, उसका रिजल्ट वो बाल गंगाधर तिलक ही थे। पहले दिन ही इनकी मृत्यु हो गई थी एक अगस्त 1920 में, ठीक है। चलिए, गरम दल के नेता थे बाल गंगाधर तिलक। तो यहाँ पे 40 प्रश्न कंप्लीट हुए। कैसी लगी आपको ये वीडियो मेरे को अवश्य बताएं। ये जो एक्स्ट्रा फैक्ट्स मैं बताता हूँ इनसे कई सारे प्रश्न आपस में जुड़े होते हैं, ठीक है। इस तरह की वीडियो आपको कैसी लगी ये मुझे ज़रूर बताएं ताकि मैं अधिक से अधिक वीडियो जो है इस तरह की लेके आ सकूं। आशा करता हूं कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट ज़रूर बताएं वीडियो के संदर्भ में, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। नमस्कार, धन्यवाद।